ही गाइज वेल्कम बैक टो यूट्यूब चैनल यॉनिक क्लासिस तो आज जो है मैं वन चोट वीडियो लेकर आई हूँ आप सभी के लिए जिसमें आज हम कवर करने वाले हैं क्या आज हम कवर करेंगे आपकी युमेनिटीज का जो सलेबस है उसको वन चोट वीडियो में कव करने वाले डॉमीन का जो सलेबस है ठीक है तो यह एक तरीके से आप सभी के लिए क्विक रिविजन टाइप हो सकता है अगर आपने पहले स्टडी कर रखी है नहीं कर रखी है तो आपको बहुत सब कुछ जानने के लिए मिलेगा इसमें ठीक है हर नया टॉपिक जैसे ग्ल जो जाएं ठीक है और टेलिग्रां ग्रूप का लिंक डिस्कुरिशन बॉक्स में है उसको जॉइन करेंगे ठीक देखो यहां पर युमेनिटीज में आपका जो डॉमीन का जो सब्जेक्ट है उसमें जो है आपके कुछ चार पास टॉपिक्स है या मैं बोल सकती हूँ आप इसी के साथ और देखो टाइम कम रह गया है बस आज आज का ही टाइम है तो इसके बाद आप सभी का कल एक्जाम हो जाएगा तो आप सभी को जो है all the best दिक है all the best आप सभी को अच्छा एक्जाम करके आना और मुझे जो है बताना कैसा एक्जाम हूँ आ मैं वेट करूँग है तो आपको धियान रखने 1857 में एक revolt हुआ था ठीक है रिवोल्ट हुआ था जिसको हम क्या बोलते हैं रिवोल्ट हुआ था जिसको हम क्या बोलते हैं विद्रो भी बोलते हैं तो यानि कि 1857 का विद्रो भी बोलते हैं इसको तो इसमें क्या हुआ था यह सैनिक विद्रो था यानि कि हमारी जो जनता है उसने मिलकर विद्रो नहीं किया था इसी वज़े से हम जो है इस इस इयर में अजाद नहीं हो पाए अगर हम सभी मिल जाते पूरे इंडिया वाले तो ऐसा मूंकिन हो सकता था बट यहाँ पर केवल और केवल सैनिक यानि कि आर्मी जो थी इंडिया की उसने विरोध किया था तो वही चीज यहाँ पर उपर बता रखी है अगर हम ध्यान से देखिए तो देखो यहाँ पर 1857 में आप सभी के लिए जो है सिपाई जितने थी उन्होंने मिलकर किया था और 1857 का यह जो विद्रो है यह मेरेट से स्टार्ट हुआ था और दिल्ली चावनी जो थी दिल्ली के तरफ आया था ठीकि यह बात आपको दिहान रखें इसके बारे में डिटेल में हम पढ़ेंगे आगे कुछ स्लाइड्स के बार अब यह देखो 1885 में क्यों इपोर्टेंट है क्योंकि इस दिन क्या हुआ था इस दिन जो है जो हमारी यह नैशनल कॉंग्रेस है इंडिया नैशनल कॉंग्रेस जो पाल्टी है वो बनी थी कई बार यह चीज़े पूछ लेते हैं इसलिए मैंने आपको बता दिया है अब देखो 1905 में क्या हुआ था 1905 में क्या हुथा सवदेशी मोमेंट हुआ था अब सवदेशी जो आंदोलन है वो क्या होता है इसमें जो है केवल अपनी देश की चीज़े हमें अपना नहीं है बाहर के देशों की चीज़े हमें नहीं अपना नहीं है यही था सवदेशी मोमेंट 1905 में हुआ था उसी के एक साल बाद जो मुस्लिम लिग एक पार्टी थी जिसने पाकिस्तान बनाया आपको पता होगा तो इसका जो गठन है या फिर इसका फाउंड जो है कब हुआ था तो ये 1906 में हुआ था तो आपको में में याद रखना है कि 1857 का रिवोल्ट जो है कहां से कब तक स्टार्ट हुआ था आप देखो 1885 में आपकी इंडिन नैशनल जो पार्टी है कॉंग्रिस वो बने थी फिर है आपका ये चीज़ आपको याद नहीं करनी है ठीक है 1917 में चमपारन सत्य ग्रह हुआ था ये आपके लिए इंपोर्टेंट है ठीक है चमपारन जब गांदी जी आये थे अफरीका से गांदी जी कब वापिस आए थे सभी बच्चे मुझे कमेंट बॉकस में बता बहुत ईजी कोश्शन है ये आप सभी के लिए ठीक है डक्शिन अफरीका से कब वापिस आये थे तो उसके बाद जो है गांदी जी ने देखा कि हमारे देश में तो ये सारे चीज़े जो हो रही है तो गलत हो रही है तो उन्हों चमपारन सत्यक रहे किया 1917 में ठीक है 1917 में चमपारन किया था और फिर 1917 में ही उन्होंने जो है खेडा जो सत्यक रहे वो किया और 1918 में पाद मील स्ट्राइक हुई थी तीक है वर्करласт को सैलरी ठीक नहीं मिल रही थी हाम धेबाद में तो उसके लिए 1918 में इन्हों ने किया था ठीक यह होगया फिर उसके बाद ическая एस निस नियुस में रॉलेट सत्यग्रई हुआ था फिर जो रॉलेट हैं movies में भी देखते हैं हम देखते हैं कि अगर हमें कोई जो है police आती है और हमें जो है arrest करती है तो हम उसे क्या बोलते हैं कोई arrest warrant है आपके पास इस तरीके से बोलते हैं बट यहाँ पर क्या था जो British थी British जो government थी है हमारे इंडिया में उसने क्या किया कि बिना किसी कानून के बिना किसी लोग के बिना किसी पूछताच के बिना किसी वकील के ना वकील होगा ना अपील होगी और ना ही कोई कारवाई होगी उस पर और उसको सीधा उठागर क्या जेल में डाल बिटिश गवर्मेंट क्या कर सकती है चार से पाच लोग अगर इखटे कहीं पर बात करती हुए पा गए तो उनको उठा कर सीधे जेल में डाल दिया जाएगा और वो ये भी नहीं पूछ सकते हैं कि मुझे क्यो डाला जा रहा है याने कि जबरन जबरन किया जा रहा है सब गांधी जी ने किया और रोलेट सत्यगर है सबसे पहले हुआ तक कब 1919 में इसी के बाद क्या हुआ रोलेट सत्यगर है होते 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 13 अप्रेल 1919 आ गया ठीक है 13 अप्रेल 1919 आ गया जिसमें क्या है आपका जिसमें आपका जलिया वाला बाग हत्त्यकांड हुआ इसी का रोलेट एक्ट है उसका विरोध किया जा रहा था जलेवले बाग में और वहाँ पे कौन से थे मुझे याद नहीं आ रहा है उस टाइम पे कौन से थे एक जिस परसने जलेवले बाग हतिया कान में जो है वो बिटिश का person कौन था मुझे बिल्कुल याद नहीं आ रहा है शायद मैंने आगे include की है slide उसमें हमें समझ में आ जाएगा ठीक है तो उसने जो है क्या करवाया यह जलेवलबाग घत्याकान करवा दिया था तो यह जलेवलबाग घत्याकान कब हुआ था 13 अपैर 1919 में इंपोर्टेंट है अब देखो इसके बाद जो है आपका खिलाफत आंदोलन और नोन कोपरेशन मुवमेंट याने खिलाफत आंदोलन और आपका जो असयोग आंदोलन है असयोग का मतलब है हम बिटिश के किसी भी चीज में सयोग नहीं करेंगे साथ नहीं देंगे जैसे कि कॉलिज विगर उन्होंने ओपन करें थी तो उसमें बच्चों ने जाना छोड़ दिया था जो काम वो वर्कर्स को दिला रहे थे वर्कर्स ने मापे काम करना बंद कर दिया था अपने देश के चीज़े यूज करने स्टार्ट कर दी थी वो नोन कॉपरेशन था और खिलाफत जो था वो मुस्लिम जो थे उनके तरफ से था तो इन दोनों को जोड दिया था गांधी जी ने उनका मानना था कि ये जो ब्रिटिश है वो क्या कर रहे हैं भाई-भाई में जो है क्या कर रहे हैं कटरता फेला रहे हैं ठीक है एक तरीके से वो क्या कर रहे हैं फायदा उठा रहे हैं इनके बीच में लड़ाई कर वाकिये मुस्लिम और हिंदू की बीच में तो उन्होंने सोचा कि खिलाफत मुवमेंट और अगर नोन कॉपरेशन मुवमेंट जुड़ जाएगा तो इस साथ में मिलकर काम करेंगे और पूरा देश साथ हो जाया तो इससे क्या होगा हमारा देश जल्दी अजाद हो जाएगा तो ये बिलकुल सही सही चल रहा था तो फिर क्या हुआ फिर आया एक दिन ऐसा जिस दिन क्या हुआ था चोरा चोरी जो जंग है है ठीक है याद रखना है ना लास्ट टाइम एक कोशन पूछा गया था चोरा चोरी एक जंग है है चोरा चोरी नहीं है चोरा चोरी है इस तरह क आपो बता दिया, यूपी में है चोरा-चोरी जंग है, एक पुलिस थाना था, चोरा-चोरी में, तो वहाँ पर क्या किया, वहाँ पर जाके लोगों ने आग लगा दी, अब आग लगा दी, तो अब जो है ये, कि गांधी जी हमेशा बोलते हैं, हम हिंसा नहीं करेंगे, हम औ वापिस लिया, ये डेट के आद रखनी है, 1922 में वापिस ले लिया, ठीक है, और किस उसके वज़े से हुआ है, किस इंसिडेंट के वज़े से, चोरा-चोरी जंग है, फिर यूपी में है, और वहाँ पर जो है, उसका पुलिस थाना में आग लगा दी गई थी, अब देख इसके बहुत सारे नाम है, नमक से जुड़े हुए, दांडी, दांडी, जो दांडी मार्च है, वो भी किसको बोला जाता है, इसी को बोला जाता है, दांडी मार्च, कब से लेगर कब तक रहा ये, आपको इसकी डेट पता नहीं चाहिए, जो दांडी मार्च है, कब से आश्रम है वहां से इसको start किया गया था और पैदले आतरा चला कर कहां पर पोचे थे गांदी जी का कहना था नमक एक ऐसी चीज़ है जो हर वेक्ति के लिए नीड है ज़रूरत है तो गांदी जी ने उस पर कानून को तोड़ दिया अब नमक बनाया गया वो प्रोसेस एक ऐसा रहा कि वो साबर मती आश्रम से चले और कहां पर पोचे दांडी पोचे रूँ वहाँ पर जाकर उन्होंने जो समुद्र का पानित है वहाँ से क्या है नमक बनाया तो ये बात आपको ध्यान रखनी है 1940 में वेक्तिकत सत्तर ग्रे हुआ था और ये 42 को याद रखो 42 को भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था और इसी के बाद हमें सतंदर्ता मिल गई थी जो गांदी जी ने ब्रेटिश शाषन के खिलाफ अपना तीसरा बड़ा आंदोलन कोन से किया था बहारत छोड़ो आंदोलन जिसको क्या बोलते हैं जिसको कुईट इंडिया मोमेंट बोला जाता है ठीक है ये बात आपको ध्यान रखनी है और कब हुआ था 942 में हुआ था आप चलो नेक्स स्लाइड पर चलते हैं आप देखो जलिया वाला बाग जैसे मैंने बोला था मैंने इंक्ल्यूड किया है जलिया वाला बाग क्योंकि इंपोर्टेंट है ये आपका 13 अप्रेल 1919 को स्टार्ट हुआ था ठीक है 13 अप्रेल 1919 को स्टार्ट हुआ था स्टार्ट बड़ी भारी संक्या में इकटा हुए थे तो वहाँ पर इनी का नाम बोल रही थी मैं ये जर्नल डायर हैं इन्होंने क्या किया? गोलिया चलवा दी इनका कहना था कि यहाँ पर हिंसा होने वाली थी इनका कहना था कि यह जो मूमेंट है यह पर बलकी वो शांती से सब कुछ कर रहे थे बट इनको लगा कि अब जो है बात हाथ से निकल रही है तो इन्होंने गोलिया चलवा दी और लोगों को डरा दिया कि अब उससे यह मूमेंट नहीं चलेगा समझे लो इस तरीके से किया है इन्होंने तो एक तो उनका नाम इंपोर्ट है इसमें ठीक है अब चलो अब आता है 1857 का रिवोल्ट यह क्यों हुआ था क्यों सैनिक भड़क गए थे इसके पीछे कुछ रीजन है ठोड़े बहुत रीजन जान लो जादा जानने की ज़रूद नहीं आपको जैसे कि जो आर्मी वाले उनके पास क्या उनको जो है एक ऐसा कार्टूस टाइप था एन्फिल्ड राइफल नाम का एक कार्टूस था यानि कि मैं बोल सकती हूँ बॉम टाइप कुछ हो सकता है जिसे मूँ से छिलना पड़ता था और खबर क्या फैल गई? खबर ये फैल गई कि य पिग और काओ का फैट से बना है, यानि कि सुण और गाए के माच से बना है, इस वज़े से जो है, Muslimों के लिए जो सुण है और जो गाए पूजने किसे के लिए होती है, हिंदू के लिए होती है ठीक है अब मेरे को नहीं बता मुसलिम के लिए जो पिग है वो पूझने होता है या फिर नहीं होता है बट कुछ रीजन होता है इनके पीछे किसी को पता तो मुझे जो है कमेंट बोक्स में बता देना ठीक है मुझे भी आइडिया लग जाएगा कि अब देखो इसकी वेज़े से जो है मुसलिम भी खिलाफ हो गए क्यो वो भी मुम से मुम में सूर का मास नहीं ले सकते थे और जो गाय का मास जो है वो हिंदू नहीं ले सकते थे तो इसलिए जो है ये जो मुमेंट होने के बीचे करंट जो रीजन था वो यही था ठीक है इसक जो land revenue policies वगरा हैं वो किन के लिए बनाते थे केवल और केवल अपने लोगों के लिए बनाते थे तो ये था और एक दो चीज़े और भी है जैसे कि doctrine of lapis doctrine of lapis क्या होता है कि हड़प की नीती हम बोल सकते हैं हड़प की नीती हड़प हडप की नीती इसमें क्या था अडप की नीती में इसमें ये था कि वो क्या करते थे किसी ने किसी reason से बताते थे कि जैसे कि आपने सुना होगा जहासी वाली जो रानी है उनका खुद का बेटा नहीं था उन्होंने गोद ले रखा था तो इन्होंने इन्होंने असी किया था कि काम सही से नहीं कर रहा है राजा और इस वज़े से इसको हमाँ डप रहे हैं तो ऐसा कर करके ये एरिया अपने अंडर ले रहे थे इसकी वज़े से भी बहुत बड़ा रोल है वो रहा है अवद के जितने भी लोग थे वो इस मोवमेंट में जोइन कर लिया था उन्होंने तो काफी सारे जो है और एक दो चीज़े ऐसी हो रही थी जैसे कि इन्होंने क्या कर दिया सती प्रथा खतम करी है इन्होंने क्या किया विद्वा विवा स्टार्ट कर दिया यानि कि इंडिया के जो मामली है उसमें गुशना स्टार्ट कर दिया तो उनको लगा इंडिया वालों को ये तो सही नहीं हो रहा है बिल्कुल भी ये हमारे साथ बिल्कुल सही नहीं हो रहा है हमारे मामलों में गुशना शुरू कर दिया है ब्रिटिश ने अभी तक तो केवल हमसे काम ही करा रहे थे, अब जो हमारे मामलों में घुसना स्टार्ट कर दिया, तो इनके अंदर घुसा बना हुआ था, तो वही निकल के आया 1857 के रिवोल्ट में, अब इसका क्या-क्या इंपक्ट पड़ा, एक तो सबसे बड़ी बात ये रही कि जो कंप ये जादा नंबर, जो बिटिश के जो लोग हैं, उनको रखेंगे आर्मी में, और इंडिया के जो सैनिक हैं, उनको नहीं रखेंगे, इन्होंने ये डिसाइड किया, क्योंकि उन्होंने तो विरोध किया था, तो उनको डर बैटेगा, ये कुछ भी कर सकते हैं इस बज़े किया है, पार्लेमेंट सबने सुना होगा, और आपने सुना होगा एक राज़्टपती भी होते हैं, हमारे देश में जो है, प्रेजिडेंट के बाद प्राइम मिनिस्टर भी होते हैं, और हमने सुना होगा लोग सभावी होती है, और राज्य सभावी होती है, तो ये सब पी-म के चुनाव भी बोल सकते हैं, लोकसभा के अंदर को ना था, पी-म आती हैं, प्राइम मिनिस्टर आती हैं, बात आपको धियान रखनी हैं, यानि कि लोकसभा में जो भी पार्टी जीतती है, उसका एक जो हेड होता है, वो क्या होता है, वो पी-म बन जाता है, ठीक है, तो हम जो इसके डिरेक्ट चुनाव करते हैं, आपको धियान रखना हम इसके डिरेक्ट चुनाव करते हैं, लोकसभा में क्या होतार डिरेक्ट चुनाव होते हैं, हम जो है डिरेक्ट चाते हैं और अपना वोर्ट दिकर आते हैं, और वही जो आदमी खड़ा है, वही जीतता ह अब यह क्यों important है क्योंकि देखो संसत के चणाव उसी तरह से होते हैं जैसे राजय विधान मंड्ल के होते हैं देखो आपको दियान रखनाओ जो लोक सबा कब भंग भी होती है ये बात भी धियान रखना एं पर राज्य सबा कभी भंग नहीं होती है इसका मतलब राज्य इनको हटा कर दूसरे मेंबर चुनाव के थूरू, इलेक्शन के थूरू आ सकते हैं, ठीक है, EVM, EVM मशीन के थूरू हमारे चुनाव होते हैं, EVM मशीन की फूल फॉर्म आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए, चलिये, अभी तक अगर किसी ने लाइक नहीं किया, तो ये तो गलत बात है, मैं आप सभी के लिए इतनी मेहनत कह रही हूँ, आप देखो, Parliament के बारे में अगर मैं बताऊं, तो Parliament of India जो है, उसमें आपके Council of States आ जाती है, याने के राज्यसभा और लोकसभा, इस चीज समझ लो, Parliament याने के संसत, संसत में आपके तीन पार्ट संसत किन से मिलकर बनी होती है, एक तो राष्टपती से, एक राज्यसभा से, औ राजे सभा है, इनके अलग अलग नाम भी होते हैं, लोक सभा को जो है, क्या बोला जाता है, निचला सदन बोला जाता है, ठीक है, निचला सदन, ठीक, या फिर हम बोल सकते हैं, लोवर हाउस, इसको लोवर हाउस बोला जाता है, और इसको अपर हाउस बोला जाता है, यानि क उपरी सदन बोला जाता है किसको राज्य सभा को राज्य सभा के पास पावर कम होती है फिर भी इसको उपरी हाउस बोला जाता है ठीक है और लोग सभा के पास पावर जादा होने के बाद भी इसको लोवर हाउस बोला जाता है इस तरह किसी व्याद कर सकते हो और लोग सभा एल से स्टार्ट होती है और इसका दूसरा नाम भी लोवर है ठीक एल से स्टार्ट होती है इस तरह किसी बात कर सकते हो दूसरा लोग सभा को house of people बोला जाता है और राज्य सभा को क्या है council of states बोला जाता है अब इसमें कितने total of members होते हैं ये आप खुझ चेक करें क्योंकि एक ऐसा amendment हुआ था सुन्शोदन हुआ जिसके बाद ये 12 जो प्रेजिडेंट ने जो खुझ चूज कर दे थे ना उनको हटा दिया अब इसके बाद total कितने रहे हैं आप सभी मुझे comment box के अंदर बताईए ठीक आप देखो ये मने बताई दिया कि भारते संसर जो है उसमें राज्य सभा होती है और लोग सभा होती है और राज्य सभा के दूसरा नाम कौन सा है आप सभी मुझे comment box में बताईए क्योंकि आप को याद होगा उसके बाद क्योंकि आप बार बार जो भी चीज लिखते है ना तो आपको याद हो जाता है तो आप कल नहीं भूलेंगे ऐसी चीज़े question में आती है question paper में okay आप देखो sorry globalization करते हैं अब ये globalization होता क्या है फटा फट से समझ लेते हैं देखो global global का मतलब क्या होत है विश्व हम बोल सकते हैं या फिर हम बोल सकते हैं वर्ल्ड तो आपको पता होगा वर्ल्ड को connect करने के लिए क्या start किया गया था globalization अब ये कब start हुआ था अगर मैं आप से question पूछू तो एक बात समझो जब हम आदी मानव थे हमारे पूरवर्ज जो आदी मानव रहे हैं क हमेशा से start हो रखा है मैं नहीं पता ये कब से start हुआ है बट अगर पूछा जाए इंडिया में globalization कब से start हुआ है तो 1991 में start किया गया था ठीक है ये बाध्यान रखनी है अब ये होता क्या है इसमें क्या है example कि तुरू समझाओंगी देखो जैसे की आपने सुनाओगा अमेर चुप सारे औस्ट्रेलिया में भी जाते हैं काम करने के लिए वहीं पे जाके settle भी हो जाते है तो ये क्या है ये एक globalization है वैशुई करन बोला जाता है बहुमडली करन बोला जाता है लिए ठीक तो ये भी एक globalization हो गया क्योंकि एक जो व्यक्ति है वो अपने देश से दूसरे देश में गया है, कोई भी दूसरा देश हो सकता है ओके, ठीक है अब देखो, हम बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं कि हम बाहर के देशों के अपनाते हैं जैसे कि हम western clothes जो हैं, उनको अपनाना start कर दिया हमने अब हमारा पहनावा यह suit पहनावे में बहुत अंतरा आ गया अब जो हम क्या पहनते हैं, जिन स्टॉप पहना start कर दिया हमने इस तरीके से, और इस तरीके से man जो हैं, उन्होंने भी कूर्टा पजामा छोड़कर और अब जो है shirt और pant पहने start कर दिया तो यह western culture कही ना कही आना start हो गया है आज चुका है mostly, तो यह जो culture का transfer हुआ है यह भी क्या है आपका, यह भी आपका globalization हो जाएगा ठीक है, इसी के साथ अकर बात करूँ, आपने सुना है दिवाली के time पर हम कहते हैं, चाइना का माल ले लो एक दिवाली चला और फिर उसको fake दो खिलोने चाइना के लेते हैं, ठीक है भई चाइना चाइना के चीज़े यूज नहीं करते, कुछ चीज़े हम branded यूज करते हैं, और जो बहारी बनती है ठीक है, ऐसे भी देश है तो उनकी चीज़ों को हम यूज कर पा रहे हैं और हमारी चीज़ों को वो यूज कर पा रहे हैं तो ये भी कह, ये भी globalization है एक और चीज़ समझाती हूँ, जैसे की अमेरिका में software जो engineer है न, उसकी मांग बहुत जादा होती है, और हमारे इंडिया के लोग है, 75% से लेक 80% तक, तो ये भी क्या है हमारे लोग service provide कर रहे हैं पर कहां कर रहे हैं, अमेरिका में चाके कर रहे हैं तो ये भी globalization है उके, उनके अमेरिका की जो company होती है वो यहाँ पर आकर, हमारे इंडिया में आकर काम खोलती है, factories खोलती है ये भी globalization है अब और भी ज़्यादा मैं deep में जाऊं थोड़ा से बताऊं, तो जैसे burger आपने सुना होगा किसका burger famous है बताओ कौन सा burger famous है, जो हम यहाँ पर खाते हैं मेरे को बिल्कुल नाम याद नहीं आ रहा कि वो किसका burger एक मिनिट मुझे सोचने दो मैक डोनल्स का जो burger है वो हम खाते हैं, तो वो बाहार की company है, जो हमारे इंडिया में आकर जो है, उसका जंग है जंग है जो है, उसके चीज़े खुली हुई है तो ये भी globalization है, यानि कि मेरे कहने का मतलब ये है कि globalization केवल goods यानि कि किसी वस्तू का लेन देन नहीं है, इसका मतलब है वस्तू, thinking ठीक है, हम क्या सोच रहे हैं, वो भी हमारा कौन डिसाइडो कर रहा है, बाहार से हमारी चीज़ों पर effect पढ़ रहा है, ठीक है या फिर हमारे रहन सहन पर, हमारे पहनावे पर, हमारी lifestyle पर, हमारे culture पर ये सब कुछ जो effect पढ़ रहा है बाहर के देशों का, तो ये भी globalization है, वैश्वी करन है, यानि कि एक country का अनेक country के साथ जुड़ना interaction करना, वो क्या होगा या फिर interconnection करना ये क्या होगा, आपका ये globalization हो जाएगा, ठीक है तो समझ गए, तो यहाँ पर आपको ध्याँ रखने केवल, वस्तू का लेन देने हो ता सर्वीस का भी होता है, investment भी होता है, investment का मतलब होता है हम अगर अभी, अपने अभी, present में अगर हम क्या करते हैं, money लगाते हैं ठीक है, money लगाते हैं, तो हमें future में क्या होगा, profit होगा इसको हम क्या बोलते हैं, investment बोलते हैं रैसे अगर अभी, आप कोई book खरीद रहे हैं फढ़ने के लिए, तो future में वो book जो है, आपको दुग नहीं कमाई दिलवाएगी, तो ये क्या होगा, investment होगा, technology यानि कि हम बाहर की चीज़ों को use करते हैं, तो ये technology हो जाएगा, ठीक, तो इनका लेन देन क्या होता है, अलग-अलग countries के बीच में जब होता है, तो ये globalization हो जाता है, अब इसके कुछ impact भी पढ़ते हैं, कोई भी चीज़ होती है, तो अच्छे भी होती है, बुरे भी होती है, green में जो है, वो अच्छा है, positive है, effect और जो red में है, वो negative effect हो जाएगा, अब देखो, जैसे कि मैं positive की बात करती हूँ, तो देखो जैसे increased trade, यानि कि वेपार में व्रिदी होई है, हमारा जो समार है, हम जो इंडिया बनाते हैं, उसकी value यहाँ पर कम होती है, अब बाहर के देशे में जो हम बेचते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छी खासियत जो कमाई है, वो हो जाती है तो वेपार, अच्छा हुआ है greater choice of goods, यानि कि अगर हम यहाँ पर भी देखें, तो बाहर के जो चीज़े हैं, वो हमारे देश में आने, start हो गए तो हमारे पास जो बहुत सारी option हो गए हम कोई भी shopping करने चाहते हैं, तो समझ में नहीं आता हम क्या लें, इतने बड़िया से बड़िया चीज़े होती हैं, और हर चीज में qualities जो अलग-अलग होती है तो समझ में नहीं आता है, इतना सारी option हो गए हमारे पास, तो यह एक इसका जो positive impact हुआ है greater competition, competition बढ़ गया है जिससे क्या है, price जो है किसी भी चीज का, अगर मानो एक चीज मैं ही मैं ही बनाऊँ, तो मैं अपनी मलजी से उसका rate कितना भी रख सकती हूँ, अब आपको वो खरीद नहीं पड़ेगी, बट इसमें क्या है, competition बढ़ गया है, क्योंकि चाइना का माल भी इंडिया है, और देशों का माल भी इंडिया है, जिससे क्या है अब एक जैसी चीजे बहुत सारी हो गई है ठीक है, तो अब जो मेरे पास option मैं एक जो हूँ बहुकता हूँ, तो मेरे पास option है कि मैं consumer हूँ तो मेरे पास option है कि मैं यह खरीदू, यह खरीदू, यह खरीदू, या फिर यह खरीदू, या फिर यह खरीदू, या फिर यह खरीदू, तो इसका मतलब अब मैं क्या देखूंगी, price भी देखूंगी, quality भी देखूंगी, हर चीज देखूंगी, तो यानि कि इससे price कम हो जात है ठीक हर कोई बेचना चाहेगा न अपनी चीज अगर एक पांसो के चीज मिल रही है और वही क्वालिटी की मुझे दोसों में मिल रही है तो मैं दोसों की करीदूंगी न तो यही चीज है आप देखो याने की जो GDP है वो बढ़ रही है हमाय देख की GDP का मतल़ होता है कि एक साल में हमने कितना जो वस्तुई हैं वो बनाई हैं ठीक है यह उसका पूरा पूरा लेखा जोका होता यह आगे जाके समझेंगे जब बड़ी क्लास में हो जाएंगे तो इससे बहुत ज़ादा बाहर के देश की हम पैसे लगाने के लिए त्यार हैं तुम देख रेक करना उस फेक्टरी की तो हम मिलकर काम कर लेते हैं तो यह भी क्या है globalization हो गया ठीक है इसके सासा लेबर जो है उनको भी काम मिलना स्टार्ट हो गया यह बोल सकते बट इससे जो बिरुजगारी भी काफी ज़्यादा बढ़ी है और इसके वज़े से जो unemployment ज़्यादा बढ़ा है क्योंकि एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर होता है उसमें move कर जाती ह कमपनी कभी बाहर की कमपनी हमारे देश में आती है कभी बाहर चली जाते है दुबारा से कभी वो बिसनेस स्टार्ट करती है कभी दूसरे स्टेट में ले जाती है तो इसकी वज़े से unemployment जादा हो गया है दूसरी बात monopoly हुआ है पावर monopoly हुई है यानि कि एक अधिकार बन ग तो ये भी क्या है ये भी इसका जो है negative impact हो जाएगा तो देख लिए हमने सब कुछ अब इसी के साथ जो है ये जो मैंने आपको one short करवाया है मेरी ख्याल से helpful रहेगा आप सभी के लिए और इसे साथ साथ अगर मैं बताऊं आपको जो social justice वाला आपका topic है और जो resources वाला है उ ये चीज़े आपको छोटी मोटी चीज़े आप खुल भी देख सकते हो ठीक है तो इतना करवादिया मैंने मेरी ख्याल से जादा रहेगा आप सभी के लिए काफी helpful रहेगा तो thank you for watching this video like share and subscribe और इसके साथ ये साथ जो है आप से मुझे बताएंगे वीडियो कैसे लगी thank you all the best for your exam